हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है ITIFIGHTER YouTube channel में। तो फ्रेंड्स, एक अपडेट आया हुआ है ऑफिशियल वेबसाइट में। उससे पहले हम लोग एक पहले यूट्यूब में जो आप लोगों ने कमेंट किए हैं हमारे चैनल में, उनके कमेंट के रिप्लाई करेंगे। आप लोगों ने क्या-क्या क्वेश्चन किए थे, आप लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम थी, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने की कोशिश करेंगे और क्या-क्या हमको आगे करना चाहिए जिससे कि हमारा रिजल्ट शो हो जाए। चलिए देख लेते हैं आप लोगों के कमेंट क्या हैं। एक स्टूडेंट्स का कमेंट था, वो हमारे चैनल में नहीं था बट लेकिन इनका कमेंट अच्छा था, जिससे कि आप लोगों की हेल्प होगी इस कमेंट से। इन्होंने लिखा था, शायद आपको ऊपर शो ना हो रहा हो, तो उस इन्होंने लिखा था, मेरा भी रिजल्ट not processed बता रहा था, एक बार ग्रीवेंस में कंप्लेन कर, कर दी, उसके बाद उन्होंने मुझे एक ईमेल भेजा। तो जैसे आप लोग, आप लोगों ने जिनका भी रिजल्ट not process था तो आप लोगों ने ग्रीवेंस किया होगा और ग्रीवेंस से रिलेटेड भी एक अपडेट आया, वो भी हम आगे बात करेंगे। तो आपने जब ग्रीवेंस अप्लाई किया होगा तो फिर आपको एक ईमेल मिला होगा, ठीक है, ईमेल आपको मिल गया होगा, उसमें आपको उसमें कंप्लेन रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा होगा, जो भी आपको ईमेल मिली होगी। और इसके बाद जब आपने ग्रीवेंस में अगर आप चेक करते हैं तो वहाँ पर आपको क्या दिखेगा, आपको पता होगा जब आप ग्रीवेंस में क्लिक करते हो तो आपको दो ऑप्शन दिखते हैं ना, जहाँ पर एक ग्रीवेंस करते हैं और एक नीचे है अप्रेंटिसशिप ग्रीव, अप्रेंटिसशिप व्यू ग्रीवेंस, है ना, जहाँ पर आप अपनी ग्रीवेंस को देखते हैं क्या हमारा जो ग्रीवेंस हमने अप्लाई किया था वो एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ, ठीक है। तो वही इन्होंने बताया है कि इसमें अप्रूव्ड बता रहा है, बस मुझे इतना पता आ, बता दीजिए क्या है, इन्होंने लिखा है कि बस मुझे इतना ही पता है, इससे ऊपर अगर कुछ करना होगा तो बता दो। तो इनका इस टाइप का कमेंट था, वो दूसरे चैनल में था लेकिन इनका कमेंट अच्छा था इसलिए हमने इसको पिक किया। और इससे आपको ये यहाँ पर एक मैसेज हम आपको प्रोवाइड कराना चाह रहे हैं कि अगर आपने रिजल्ट आपका not process show हो रहा है, ठीक है, तो आपने ग्रीवेंस अगर एक बार अप्लाई कर दिया है तो आपको दोबारा अप्लाई नहीं करना है। तीसरी बात है, अगर आपने ग्रीवेंस कर दिया है और आपको ईमेल आ गया है ना कि आपकी कंप्लेंट जो है रजिस्टर कर ली गई है, आपका अप्रूव हो चुका है, ये आप कहाँ से चेक करते हैं, आपको ईमेल भी आया होगा वहाँ से। अगर नहीं पता है तो आप अपना व्यू अप्रेंटिसशिप ग्रीवेंस में आप जाकर देख सकते हैं, जो हमने ग्रीवेंस में आप क्लिक करोगे तो वहाँ से आपको पता हो जाएगा, ठीक है, कैसे क्या चेक करना है। इसके बाद अगर आपका नहीं आया है, ईमेल नहीं आया, तो ये फिर प्रॉब्लम है, देखते हैं इस पर आगे क्या होना चाहिए। तो ये मेन इंपॉर्टेंट जो बात थी। ऐसे स्टूडेंट्स का भी कमेंट आया था कि ग्रीवेंस नहीं करना है, तो ग्रीवेंस उन लोगों को नहीं करना है जिन लोगों ने एक बार रजिस्ट्रेशन ग्रीवेंस अप्लाई कर दिया, उनको ग्रीवेंस नहीं करना। चलिए हम नेक्स्ट प्रॉब्लम देख लेते हैं कि आप लोगों ने आगे क्या कमेंट किए हैं।
फर्स्ट कमेंट यहाँ पर शो हो रहा है, यहाँ पर हम दिखा देते हैं। दीपक का इन्होंने कमेंट लिखा हुआ है कि सर मेरा रिजल्ट नॉट प्रोसेस दिखा रहा है, ग्रीवेंस नहीं करने का नोटिस दिखा रहा है न्यू अपडेट में। तो फ्रेंड्स हम बता दें ग्रीवेंस में ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको वहाँ पे ग्रीवेंस अप्लाई नहीं करना है, ऐसा कुछ भी अपडेट नहीं है। इसके बारे में भी आगे बात करेंगे जो आपको डाउट है। इसके आगे इन्होंने नेक्स्ट कमेंट है, इन्होंने विक्रम वर्मा ने कमेंट किया है, मेरा अभी भी रिजल्ट नॉट प्रोसेस्ड दिख रहा दिखा रहा है, अब मैंने बहुत परेशान हो गया हूँ ये रिजल्ट से। तो बिल्कुल सही बात है, आप सभी लोग परेशान हो चुके होंगे जो रिजल्ट नॉट प्रोसेस जिनको अभी तक शो हो रहा है, क्योंकि डेली हमें देख चेक करना पड़ता है क्या हमारा रिजल्ट अभी डिक्लेयर हुआ है कि नहीं हुआ है। और आगे हम बात करेंगे यहाँ पर ऑफिशियल नरेश ने यहाँ पर कमेंट किया है, रिजल्ट नॉट प्रोसेस्ड आ रहा है। तो आप जिन स्टूडेंट्स का भी रिजल्ट नॉट प्रोसेस्ड आ रहा है तो आप लोग वेट कीजिएगा अगर आपने ग्रीवेंस अप्लाई कर दिया है, क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स का रिजल्ट आ रहा है जिन लोगों ने ग्रीवेंस अप्लाई कर दिया है। और यहाँ पे हम बात करें, यहाँ पे जो इन स्टूडेंट्स ने काफ़ी इनका भी हम रिप्लाई कर देंगे। और यहाँ पे प्रसाद का यहाँ पर कमेंट आया है, ग्रीवेंस ग्रीवेंस नहीं जा रहा है, रजिस्ट्रेशन नंबर डीओबी पर आगे नहीं जा रहा है। तो ग्रीवेंस आपने एक बार अप्लाई कर दिया होगा, अगर आप दोबारा अप्लाई कर रहे हैं ग्रीवेंस में उसी प्रॉब्लम को अगर आप क्रिएट करें, जो हमने बताया था ना कि चार ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तो उसमें से जैसे रिजल्ट नॉट प्रोसेस्ड आप सेलेक्ट कर रहे हैं, फिर आपने ग्रीवेंस सबमिट कर दिया, दोबारा फिर आप अप्लाई करते हैं तो अगर उसी को सेलेक्ट करते हैं उसी प्रॉब्लम को, तो फिर आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जैसे कि हमने बताया था जब एक अपडेट आया तो उसमें उन्होंने क्या बताया था कि हमें जो ग्रीवेंस है केवल एक ही बार हम अप्लाई कर सकते हैं, केवल एक प्रॉब्लम के लिए, बार बार हमें अप्लाई नहीं करना एक प्रॉब्लम, अलग अलग प्रॉब्लम है तो हम अलग अलग बार अप्लाई कर सकते हैं ग्रीवेंस में, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे यहाँ पर हम बात करते हैं, रवि शंकर ने यहाँ पर इन्होंने इनका भी कोई प्रॉब्लम है तो इनका हम भी कमेंट लेंगे, इनका भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अजय कुमार ने यहाँ पर कमेंट किया, सर आपके ही सजेशन से ग्रीवेंस डाले थे, हम लोग का एस्टेब्लिशमेंट में जो कोई भी ग्रीवेंस डाला है उनका रिजल्ट नॉट प्रोसेस दिखा रहा है, जो ग्रीवेंस नहीं डाला है उनका रिजल्ट 16 जनवरी से दिखने लगा है। ऐसा बिल्कुल बात नहीं है, जैसा कि फर्स्ट कमेंट हमने लिया था जिसमें हमने बताया था कि उन स्टूडेंट्स ने दूसरे चैनल में कमेंट किया था तो उनका कमेंट अच्छा था, तो उसमें उन्होंने क्या बताया था कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने ग्रीवेंस डाला था, ग्रीवेंस डालने के बाद उनके ईमेल आया कि आपका ग्रीवेंस एक्सेप्ट हो गया, ऐसे स्टूडेंट्स का रिजल्ट भी आने लगा है, ठीक है। जिन स्टूडेंट के भी जो प्रॉब्लम है, जो ग्रीवेंस आपने अप्लाई किया था वो अभी एक्सेप्ट नहीं हुआ है, तो आप लोग वेट कीजिए, पहले आपकी ग्रीवेंस एक्सेप्ट होगी, आपका जो ग्रीवेंस है वो जो आपकी प्रोफाइल है वहाँ पर आप देखिए कि हमारी ग्रीवेंस जो हमने अप्लाई की थी क्या हमारा एक्सेप्ट हुआ है कि नहीं हुआ, वो जब एक्सेप्ट हो जाएगा इसके बाद ही आपका रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। तो ये पहले आपको क्लियर होना चाहिए, ऐसा कोई बात ऐसा कुछ नहीं है कि जिन्होंने ग्रीवेंस नहीं किया केवल उन्हीं का रिजल्ट आ रहा है, सबका आएगा। ग्रीवेंस भी कर लिया, अब रिजल्ट नॉट प्रोसेस्ड आ रहा है तो बिल्कुल आप परेशान ना हो। पच्चीस जनवरी तक लास्ट डेट है, पच्चीस जनवरी ग्रीवेंस की लास्ट डेट है, तो यहाँ तब तक आपका रिजल्ट आ जाएगा पच्चीस जनवरी तक। रिजल्ट नॉट प्रोसेस दिख इस, आ, इन्होंने क्या लिखा है, जीतू जी आ, जिंतू ने यहाँ पे क्या लिखा है, रिजल्ट not process अभी भी शो हो रहा है, ठीक है, आप लोगों की भी प्रॉब्लम है, काफ़ी स्टूडेंट्स प्रॉब्लम है, तो बस आप लोगों का रिजल्ट भी आने लगेगा, जल्द ही आएगा। और सर रिजल्ट अभी भी रिजल्ट not process दिखा रहा है, इनका भी प्रॉब्लम है, इनका नाम है एमडी, ये भी हमारे चैनल से जुड़े रहते हैं, अजय भी हमारे चैनल से जुड़े रहते हैं, ठीक है। तो हम लोग हम तो ग्रीवेंस डाल के बेवकूफ़ बन गए हैं सर जी, ऐसा कुछ नहीं है। जो अपडेट आया, थोड़ा सा अपडेट जो आपने ऑफिशियल वेबसाइट में जो आप अपडेट देख रहे हो ना, उसमें शायद आपको डाउट लग रहा होगा, उसके बारे में क्लियर करेंगे, तो ठीक है। जो ग्रीवेंस डालें उनका भी रिजल्ट आ रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। आगे इन्होंने क्या, इनका कमेंट है एम के वाई करके, इनका नाम क्या है, नाम इन्होंने नहीं आ, नहीं है। All the apprenticeship are advise not register online grievance in case of result not process, तो इन उन्होंने कमेंट किया है, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, निखिल ने यहाँ पे क्या कमेंट किया, सर पिछले साल भी ऐसा कुछ हुआ था क्या? तो ऐसा पिछली बार कुछ नहीं हुआ था, ठीक है। इस, इस, इस साल क्या है कि 2020 में कोरोना वायरस की वजह से सब कुछ आगे पीछे हो गया है ना, तो बहुत सारे स्टूडेंट पेपर नहीं दे पाए, तो ये और फिर जो प्रैक्टिकल नंबर है वो भी अपलोड नहीं हो पाए, इस कारण से ये सब हो रहा है। आगे यहाँ पर मेरा रिजल्ट not process दिखा रहा है, तो ठीक है, आप लोग परेशान न होइए, हम लोग भी हम भी कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ला सकें, आप लोगों की जो प्रॉब्लम है कब तक सॉल्व हो पाएंगी, है ना। तो ऐसे जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनके भी रिजल्ट से संबंधित पहले ही सबमिट कर दिए थे रिजल्ट आने के पहले, ठीक है, तो अब नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों ने सबमिट कर दिया ग्रीवेंस तो अभी तो आप दोबारा आपको नहीं करना, जो स्टार्टिंग में हमने बताया है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का रिजल्ट not process. इससे अलावा किसी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, सर मेरा रिजल्ट भी अभी not process है, तो इस प्रकार से कमेंट है। और यहाँ पे वर्षा ने कमेंट किया है, सर मेरा भी रिजल्ट not not process दिखा रहा है, क्या करूँ? तो आप लोगों को वेट करना है, रिजल्ट जल्द ही आ जाएगा। चलिए अब हम ऑफिशियल वेबसाइट में जो अपडेट आए उसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप नीचे देख पा रहे होंगे, आपको लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा होगा, apprenticeship are advise not to register online grievance in case result not processed, otherwise result will not be process the system, ठीक है। तो इसके बारे में हमने क्लियर पहले ट्रांसलेशन एक बार अच्छे से कर लिया ताकि अच्छे से आपको समझ में आए कि इसका मतलब क्या है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स इसका मतलब भी कुछ और निकाल रहे हैं, वो भी हम यहाँ पे, तो वहाँ पर जो भी लिखा हुआ था all the apprenticeship are advise not to register online grievance in case of result not process, ठीक है। तो इसका जब हमने ट्रांसलेशन किया हिंदी लैंग्वेज में तो इनमें इन्होंने बताया, हिंदी में हम आपको अच्छे से समझा पाएंगे। तो इन्होंने लिखा सभी प्रशिक्षुओं को, प्रशिक्षुओं किसको बोलते हैं, अप्रेंटिसशिप को आप जानते होंगे, ठीक है। और आगे इन्होंने कहा है सभी प्रशिक्षुओं को या सभी अप्रेंटिसशिप को सलाह दी जाती है कि वे परिणाम संशोधित नहीं होने की स्थिति में ऑनलाइन शिकायत दर्ज करें। देखिए परिणाम संशोधित मतलब नहीं का मतलब क्या है इंग्लिश में, रिजल्ट not processed, ठीक है। तो रिजल्ट not processed होने की स्थिति में ऑनलाइन शिकायत दर्ज करें, अन्यथा उनका परिणाम प्रणाली द्वारा संशोधित नहीं किया जाएगा। तो देखिए ऐसे स्टूडेंट जिन ऐसे अप्रेंटिसशिप को सलाह दी जाती है, कहा जाता है कि अगर आप लोगों ने अभी तक ग्रीवेंस नहीं किया है तो आपको ग्रीवेंस अप्लाई करना है। अगर आप अप्लाई नहीं किए हैं और आपके रिजल्ट not processed आ रहा है तो फिर आपका रिजल्ट जो है सही नहीं होगा, मतलब आपका रिजल्ट पब्लिश नहीं होगा। या फिर इससे अलावा आपका रिजल्ट not processed छोड़कर कोई और प्रॉब्लम है, कोई आपकी प्रोफाइल में कोई दिक्कत है तो भी आपको ग्रीवेंस करना है। अगर आप ग्रीवेंस में अप्लाई नहीं करेंगे तो फिर आपका जो रिजल्ट है उसमें सुधार नहीं होगा, ठीक है। जो लोग अप्लाई कर चुके हैं उन्हें अप्लाई नहीं करना है और जो ग्रीवेंस अप्लाई कर चुके हैं तो वो लोग क्या है थोड़ा सा धैर्य बना के रखें। आप लोगों का 25 जनवरी तक रिजल्ट तो आ ही जाएगा, क्योंकि दो पहले भी जिन स्टूडेंट्स का रिजल्ट not process दिखा रहा था उनका भी रिजल्ट आया, तो आप लोगों का भी आ जाएगा। बस इंतज़ार का फल मीठा होता है, बस इतना ही इंतज़ार करिएगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक कर दिया करें, बस इतना ही आपसे रिक्वेस्ट रहता है। और वीडियो में जो भी आपको दिक्कत हुआ करे कि आपको चीज़ जो चीज़ समझ में ना आए वो भी आप हमसे पूछ सकते हैं। और चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को पाँच व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, कोई भी दिक्कत है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। Link जो नंबर है व्हाट्सएप नंबर हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे रखा है। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।